नमस्कार आदाब शश्यकार एंड बन मॉनिंग डाइस आप सबका यूटुब चैनल क्रियेटिव चरी एके में वैलकम है आज हम इस वीडियो में continue कर रहे है हमारा first chapter that is solution ठीक है first am 3 तो देखो पिछे लिए वीडियो में हमने reboots ला किया था volatile के case में non-volatile के case में for liquid liquid phase के हिए आज हम करेंगे total vapor pressure find out करेंगे in terms of mole fraction in vapor phase vapor phase में हम total vapor pressure निकालेंगे vapor phase में total vapor pressure निकालेंगे mole fraction के terms में okay let's see अब देखो मैंने ले लिया कि let कर लिया मेरी y a और y b जो है mole fractions है component a और b की a और b मेरे पास दो components है उनकी जो mole fraction है y a है एक मेरे पास y p है p है उनका total vapor pressure p है capital P total vapor pressure okay first of all मैं find out करूंगे partial vapor pressure of a partial pressure a पे a component पे तो हमने ये formula किया था कि जो partial vapor pressure होता है p a किसके इकोर होता है total pressure के into mole fraction तो ये मेरे पास a component के लिया गया first equation ठीक है same as it is मैं b के लिए find out करूंगे b के लिए करूंगे तो p b equal to p y b ये मेरे पास second equation होगे ठीक है अब इनकी जो p a और p b की values है रेवूट्सला से put करेंगे रेवूट्सला हमने non volatile के case में किया था रेवूट्सला क्या किया था जो मेरा p a है वो किसके equal है p not a x a के equal ठीक है p b है मेरे पास p not b x b है ना ये values आई थी अगर आपने ये देखा नहीं है कैसे आई थी वो पिछले वीडियो में देखना ठीक हमें just result यूज़ करेंगे रेवूट्सला की इन दोनों की values put करेंगे इनके अंदर देखो यहां क्या है p b है महां p a था p a की जगह मैंने p not a x a equal to p y a और यहां क्या कर दिया p not b x b equal to p y b ये मेरे पास first equation आगी ये मेरे पास second equation आगी ठीक है using delton's law delton हमारे पास एक scientist था जिन्होंने क्या किया था कि जो मेरा total vapor pressure होता है total जो pressure होता है वो किसके equal होता है sum of individual pressure के है ना यही बताया था तो same as it is हम करेंगे जो capital p है वो किसके equal हो जाएगा x a p not a plus x b p not b इन दोनों के sum up के equal तो sum up के equal होगा तो इनकी जगह क्या कर सकते हैं हमने एक equation की थी x a plus x b mole fraction of a plus b equal to 1 ये वाला relation put करेंगे x a की जगह मैं put कर सकते हूं one minus x b into में p not a plus x b p not b इतना समझा गया इसके बाद क्या करेंगे इसकी multiply करेंगे इसकी multiply करेंगे ठीक है और फिर common निकालके ये वाला result आ जाएगा x b हमारा common आ जाएगा दोनों से p not a plus x p not b minus p not a into में x b ये result आ गया उसके बाद क्या करेंगे जो हमें निकालनी है mole fraction mole fraction x b जो है उसकी value find out करेंगे तो इसको मैं उस साइड ले जाओ p capital p है मेरा इस साइड capital p जो p not a है उसमें minus हो जाएगा p minus p not a और ये term multiply में है तो divide में चली जाएगी ये वाला result आ गया ये मेरी third equation होगा अब क्या करेंगे second equation second equation क्या थी p not b x b equal to p y b इसमें हम put करेंगे x b की value ठीक है x b की value find out की putting third equation in second समझा क्या values put करेंगे तो y b equal to p not b into me p minus p not a ये values हमने put करती है इसको मैं उस साइड लेके चली जाओंगे इसको मैं इस साइड लेके चली गई और इसको यहाँ छोड़ दिया मैंने तो इसको फिर मैंने क्या क्या rearrange किया जो common निकल रहा था common निकाल लिया p p दोनों में से common निकल जाएगा फिर क्या हो जागा p not sorry y b into में p not b minus p not a minus p not b इसको मैंने equation को rearrange किया है equal to किसके minus p not a p b ये multiply करके इन दोनों की इसको इस साइड लेके जाएंगे term को दोनों में से p capital p को common निकालेंगे और इस साइड हम रखेंगे minus p not a p not b ओके उसके बाद देखो next क्या किया थोड़ा सा और solve के करेंगे तो क्या होगा p x b p not a minus p not b equal to p not a p not b ठीक है same as it is अब capital p की value निकाल लेंगे इसको हम निचे लेके जाएंगे ये divide में आजएगा तो ये मेरा क्या आ गया total vapor pressure आ गया total pressure आ गया in terms of vapor phase vapor phase के लिए p not a p not b divided by p not b plus p not a minus p not b into my yb ये result है ओके आप इस derivation को दो या तीन बार maximum दो या तीन बार रख copy में करके देख लेंगे ना आपको ये tips पे learn हो जाएगा ठीक है एक पर quick revise करते हैं एक बार क्या किया था starting से total vapor pressure हम find out कर रहे हैं mole fraction में किस के लिए vapor phase के लिए ओके सबसे पहले मैंने partial pressure निकाला a के case में फिर b के case में फिर pa और pb की value निकाल दी मैंने रबूर्सला से put कर दी equation first and second फिर मैंने डेल्टन स्ला यूज किया डेल्टन स्ला के according इन दोनों का sum up के equal हो जाएगा फिर मैंने relation use किया xa plus xb equal to 1 put किया इसमें इसको multiply करेंगे और xb की value निकाल देंगे इस xb की value हम second equation में put करेंगे और फिर क्या निकालेंगे हम solve करेंगे इसको capital p की value हमारे पास इसको rearrange करने के बाद जो common निकलता है उसको एक साइड निकाल दो और capital p की हम values find out कर लेंगे ठीक है उसके बाद next topic है मेरा relation between mole fraction of component in liquid phase liquid phase के लिए हमने पहले वाली वीडियो में किया था और आज हमने किया है vapor phase के के लिए अब उन दोनों का relation क्या है एक दूसरे के साथ relation find out करेंगे relation में देखो let कर लिया मैंने क्या है x y a y b मेरी mole fraction है a और b component की ठीक है तो y b sorry y a जो है वो किसके इकोल हो जाएगी pa जो उसका pressure है y में क्या हो जाएगा partial pressure y में total pressure है ना यह कर लिया अब इसमें मैं क्या करूंगी रैबूर्स ला लगांगी रैबूर्स ला यह होता है ना pa किसके इकोल होगा x a into p not a and p b किसके इकोल होगा x b p not b understand अब यह वाली values इस equation में put कर देंगे समझाया total किसके इकोल होगा capital p p a plus p b को अलग-अलग यह लिख दिया अब हम इसकी values यहां put करेंगे तो इसको हम करेंगे solve यानि x a p not a इसके इकोल है p a k divided by p a की value p b की value understand same चीज़ फिर वही करेंगे values put की है simple फिर हम क्या करेंगे x a की जगह जो relation था x a plus x b equal to 1 तो x a मेरा क्या हो जाएगा x a equal to 1 minus x b put किया यह वाला यहां put कर दिया यह third equation आगी उसके बाद क्या करेंगे y b की value इसको solve करेंगे multiply करेंगे इसकी इसके साथ फिर comma निकालके x b और फिर क्या करेंगे y b की जो value आएगी वो मेरे पास क्या आएगी x a sorry y a की आएगी y a की निकाल दिया ना हम तो y a की जो value आएगी यहां क्या कर लेना y a कर लेना इसको यहां क्या करना है y a करना है y b नहीं करना y a यह मेरे से mistake होगी लिखने में y a ठीक है y a क्या होएगी उपर x a p not a divided by p not b minus p not a into में x b plus p not a यह relation आजाएगा solve करोगे तो अब same as it is हम क्या कर सकते हैं p b का निकालेंगे y b का mole fraction for of b b component के लिए निकालेंगे तो same क्या होएगा उपर क्या होएगा p b by my pa plus p b values put करेंगे रगूर्ट ला के लिए x a p not b यहां क्या होजाएगा same यही वाला यही वाली solve करने के बाद same as it is यही आएगा दोनों का ठीक है अब दोनों को divide कर देंगे हम divide करेंगे तो उपर b रखेंगे नीचे a a की mole fraction ठीक है दोनों की values put करेंगे तो क्या ओएगा नीचे वाली जो terms है वो क्या हो जाएगी एक दूसरे के साथ cut हो जाएगी x b y में x a into में p not b y में p not e ठीक है यह हमारा relation आजाएगा किस के case में वेपर फेज के केस में और लिक्विड फेज के केस में ठीक है यह हमारा रिलेशन आ गया लिक्विड फेज और वेपर फेज के केस में एंढरेस्काइंड मोल फेज में मारी फेज में क्या एक्स नोमना समचा गया है नेक्स्ट देखो हमारे पास आईडल and non-idle solution कौन्स होता है idle solution क्या होता है guys simple याद रखने है रवूट्सला पड़ा हमने जो solution रवूट्सला को follow करेंगे obey करेंगे उसको हम बोलेंगे idle solution यानि रवूट्सला क्या था P A is equal to P not A X A P B equal to P not B X B यानि जो partial pressure है A component का वो किसके equal है partial pressure in pure state into a mole fraction same as it is partial pressure of P B क्या है equal to pressure in pure state multiplied by mole fraction understand यानि इन दोनों equations को जो रवूट्सला ने दीत equations उसको जो ओबे करेगा solution उसको हम idle solution बोलेंगे जो ओबे नहीं करेगा उसको हम non-idle solution बोलेंगे ठीक है सेम चीज हम इसमें शोक दिखाते है कि दोनों equation करके दिखाएंगे फिर हम total pressure निकालते होते है total pressure निकालेंगे तो total pressure जो होगा वो क्या हो जाएगा दोनों का sum up के equal हो जाएगा दोनों को add करेंगे ठीक है उसके बाद हमारे पास है जो solute है और solvent है are almost identical in molecular size and identical properties polarity यानि उनकी जो properties होती है उनका जो size होता है वो क्या होता है almost same होता है identical होता है ओके किसके case में idle solutions में उसके बाद एक condition होती है हमारी यह हम plus one में भी पढ़ते हैं कि जो idle solutions होती है उनमें देखो जो intermolecular attraction होता है intermolecular attraction होता है देखो दो components है एक A है एक B है इन दोनों के बीच में जो attraction होगा न और AA और BB इन दोनों के बीच में AA में अलग-अलग pure state में जो interaction होगा वो क्या होगा सेम होगा जो अलग-अलग में होगा यानि A, B में जो interaction है A, A में और B, B में तीनों में क्या होगा interaction का जो magnitude है जो value है वो क्या होगे same होगी idle के case में उसके बाद next condition है जो हमारी change in heat निकालते है वो 0 होगी यानि जो delta H है वो क्या होगा 0 होगा constant रहेगी हमारी कोई भी change निए होगा heat में same as it is जो delta V होता है वो भी क्या होता है change in volume भी हमारा क्या होगा 0 होगा उसमें भी कोई भी change निए होता उसके बाद मेरे पास है benzene इकसके examples जो होते हैं very important topic question आता ही आता है benzene और torlin n-hexane और n-heptane chlorobenzene और bromobenzene यह examples है idle solutions के यानि इन दोनों को mix करेंगे तो इन दोनों का जो solution बनेगा वो क्या होगा idle solution होगा रेवूट्सला को follow करेगा जो interaction है benzene और torlin में वो same होगी जैसे benzene benzene में होगी और torlin torlin में होगी ठीके जो heat हो change in heat होगा वो 0 होगा change in volume भी क्या होगा 0 होगा ओके understand यह था हमारे पास idle solution उसके बाद मेरे पास आता है non idle solution non idle solution मैंने बताया कि जो इन equations को follow ना करें जो मेरा partial pressure है वो इसके equal ना हो ठीक है second condition है जो A-A-A-B interaction है वो A-A और B-B के interaction से अलग होगी similar नहीं होगी ठीक है उसके बाद जो मेरा कुछ ना कुछ delta change change in volume है वो भी 0 के equal नहीं होगा change in heat है वो भी 0 के equal नहीं होगा just a positive idle solution ठीक है इसके examples क्या होएंगे ethyl benzee और water water plus nitric acid acetone plus fluorobenzene आपको at least दो दो example तो दोनों के याद करने है conditions तीनों चारों conditions हमें याद होगी जिए एक रेवुट्सला वाली एक क्या है interaction वाली एक delta V और एक delta H चार हमारे पास क्या होगी conditions होगी idle और non idle solution की और fifth point जो है इनका examples है दो दो example आपको याद करने आज इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे आगे जो इनके curves है जो graph बनते है वो next video में discuss करेंगे so guys stay tuned on the channel for the next video and thank you for watching this video on creative study